हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं रवि आप सभी को इस नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको 2023 का voter list download करने का प्रोसेस दिखाने वाला हूं। दोस्तों, अभी अभी 2023 का voter list जारी कर दिया गया है और बिहार में अभी इलेक्शन भी चल रहा है, तो इसलिए दोस्तों आप अपना voter list को डाउनलोड करके आप अपना voter list में नाम को देख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों 2023 का voter list रिसेंटली जारी किया गया है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको अपने मोबाइल फ़ोन से voter list download करने का कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों इसके जानने के लिए आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक देखना होगा। और दोस्तों हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दीजिए, जिससे कि दोस्तों हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए ज़्यादा समय को वेस्ट नहीं करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अपना voter list को डाउनलोड करने के लिए आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है NVSP। Simply दोस्तों आपको यहाँ NVSP लिख करके सर्च कर देना है। सर्च करते ही दोस्तों आपके सामने नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल खुल करके आ जाता है। आप देख सकते हैं इस तरह से इसका इंटरफेस शो हो जाता है। इस पे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे डाउनलोड इलेक्ट्रल रोल PDF इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करिएगा दोस्तों तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो हो जाता है। इसमें आपको यहाँ से अपना स्टेट को सिलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है, तो जिस भी स्टेट से आप आते हैं दोस्तों यहाँ से आप अपना स्टेट को सिलेक्ट कर लीजिएगा। स्टेट को सिलेक्ट कर लेने के बाद आपको यहाँ पे गो वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप गो वाले बटन पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपको अपने स्टेट का वेबसाइट पर रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। जो भी स्टेट आप सिलेक्ट करेंगे उस स्टेट के निर्वाचन आयोग का वेबसाइट पर यानी कि रीडायरेक्ट कर दिया जाता है। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पे बिहार सेलेक्ट किया हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी बिहार सरकार कार्यालय यहाँ पे आ जाते हैं। तो दोस्तों सभी स्टेट का voter list download करने का प्रोसेस सेम है, जिस तरह से हम बताने वाला हूँ इसी प्रोसेस को फॉलो करके आप सभी स्टेट का voter list को आप निकाल सकते हैं। तो दोस्तों इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको यहाँ यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शन खुल करके आ जाता है। तो आपको यानी कि अपना voter list यानी 2023 का डाउनलोड करना है दोस्तों, तो आपको यहाँ electoral roll draft roll WRT एक एक दो हज़ार तेईस इस वाले पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप उस पर क्लिक करिएगा आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होकर के आ जाता है। आपको यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है, तो जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट पड़ता है आप यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लीजिए। डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ अपना असेंबली यानी कि विधानसभा क्षेत्र, जो भी आपका विधानसभा क्षेत्र पड़ता है उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पार्ट नंबर एंड नेम यानी कि जिस भी बूथ पर आप अपना वोट देते हैं उस बूथ का यहाँ से नाम सिलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका पड़ता है आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा।
सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो कैप्चा शो हो रहा है, इस कैप्चा को यहाँ पे सही सही फिल कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे अपना कैप्चा को फिल कर लेने के बाद आपको यहाँ शो वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप शो वाले बटन पर क्लिक करते हैं, क्लिक करते ही दोस्तों आपके सामने एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाता है और डाउनलोड होने के बाद दोस्तों इस तरह का पीडीएफ खुल कर के आ जाता है। आप यहाँ से देख सकते हैं, इसमें आपका यहाँ सारा डिटेल्स दिया गया है। यहाँ आपका पोलिंग स्टेशन का यहाँ नक्शा दिया गया है, यहाँ उसका फोटो दिया गया है, आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ स्क्रॉल करिएगा तो आपको यहाँ आपका यहाँ पे voter list खुल करके आ जाता है। आप यहाँ से देख सकते हैं इसमें सारा लिस्ट दिया गया है, जितने भी आपके उस विलेज में उस पोलिंग स्टेशन से जितने भी लोग यानी कि वोट देते हैं उनका लिस्ट यहाँ पे खुल करके आ जाता है। आप यहाँ से देख सकते हैं काफ़ी बड़ा यहाँ पे लिस्ट दिया गया है। इसमें आप अपना नाम को एक एक करके फाइंड कर लीजिएगा, आपका नाम यहाँ पे मिल जाएगा। तो दोस्तों इस प्रोसेस को फॉलो करके आप अपना voter list को बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दीजिए, क्योंकि दोस्तों हम इस चैनल पर इसी तरह का वीडियो हमेशा अपलोड करते रहते हैं, जिससे कि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे कि उन्हें भी इस तरह का जानकारी मिल सके। और दोस्तों आपके मन में किसी भी तरह का कन्फ्यूजन है या सवाल है तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आपको वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।